सागर, सूर्य और चंद्रमा की तरहा चंचल, चमच्ती और मद्भूश का देने वाली मतवाली प्रेम कहानी है चंद्रकांदा एक इंतकामी दहकती प्रेम कहानी है चंद्रकांदा सुलस्ती हैरतंगेज प्रेम कहानी है ये चंद्रकांदा अपने बहते खून से शव्या पंडित जगनाथ ते लिए मंदर की पवित्र फर्ष पर ये आखरी अबारत अंकित करती है होनी प्रबल होती है शव्या कहना कुछ और चाहती थी लेकिन उसके हाथों ने इतफाक से गातिल का एहम नाम मिटा कर कह दिया कुछ और नतीजा शव्या के बजाए पंडित जगनाथ के खिलाफ चीखता है शव्या के खून से लिखा ये आखरी बैर्बल पंडित जगनाथ ये कठोर इतफाक था लेकिन इस वक्त सारे सबूतों ने पंडित जगनाथ पर निशाना साथ दिया तो आप हैं हमारी बहन के कासिर सब्ध्या के हत्यारे अब इसमें हमी कोई संदे नहीं इसलिए सब्ध्या बार बार आपकी तरफ इशारा कर रही थी और ये और ये रहा सबूत पंडित जगनाथ अजगर की जाल साजी और पुजारी की खलत पहनी में घिरेग बयान की वज़े से एक और जगन्य आरोग का शिकार बन जाते हैं वो है शप्या से बिवाख करने का कलन्द महारानी पंडित जगनाथ जैसे इमांदार और वेदाव इंसान को यो कफोर खुप्न जारी करती है पंडित जगनाथ तुब्ध्या की हठ्या की कीमत तो चिकानी ही पड़ी और हमने पैटला किया है कि तुब्धित प्रोशाही हिरासत में ले लिया जाए इस सादेश से हासल हुई दुश्मन को बे इंतहा काम्याबी और पंडित जगनात को हासल हुई इंतहाई पीडा, रुस्वाई और हिरासत की जिल्लत तेट सिंग और केट की को गईले के दल्पती के आदेश थे इस से भी ध्यानक दंड और जिल्लत मुकमिल हुए इनका मौत का कोवा माँ, झाट दो मौत के कोवे में तेट सिंग और केट की घबीले के चानून के फैसले के तहथ जिल्प्ती जद जहद से रहे हैं जूद थिल्लत और इस जद जहद की गर्दिश से तेट सिंग ने तराश आपने हक प्ने आजादी का नतीजा लेकिन इस आजादी की मन्जिल के बीच उन्हें फिर से खड़ी मिली एक कटिन अर्चंग दल्पती देवताओ तुम फिर भगने का कोशिश किया हिम्मत किया दल्पती देवताओ से ऐसा हिम्मत मनासिब नहीं लेकिन किस्मत ने इस बार तेइथ सिंग significant का दिया साथ सजादेने के बजाए कबीले के चानुन के खिलाफ उन्हें फुरार होने की इजाज़त हो जाती है नसीब दल्पती देवता की बदालत लेकिन खिस्मत ने एक बार फैसे तेट सिंग और केतकी के दामन में डाल दी जुदाई और शोक की घडियां आजादी की दिशा में बड़ते तेट सिंग और केतकी के तनिक फासले का फायदा उठाकर दलपती देवता का बेटा शाकालपती केतकी को मौतिल से दबोच कर लेता है अगवा अगवा करने शब्या की लाश को जल्ती चिता से पहुचता है तारा का खतरनाख खिदमतगार अजगर अंतिन संसकार संपन्न होने से पहले ही अजगर एक बहानत जिस खोट के माध्धम से देशत पहला कर लाश को कर लेता है अपने पबजे में इन सारे वाकियात से महरानी कलावती महराज शिवदत को करवाती है अवगत और अपने फैसले की देती है जानकारी हमारे आदेशन सार तातिल गिरफतार कर दिया गया है कौन है वो मरतूत कुनेहकार वो और कोई नहीं आपका सबसे वफादार सबसे प्रियर पंदित जगननाथ महरानी महरानी का ये फैसला पहुचाता है महराज को बंदित ग्रिह तक पंदित जगननाथ की जबान से मालूम करने असलिया शिवदत को एक आंथ चाहिए एक आंथ के परदे में महराज शिवदत अपने अजीज और वफादार पंदित जगननाथ को शब्दा के खून के इल्जाम की दल्दल से उबार कर बेगुनाही की तहीज पर गदम रखने का देने आये है मौका और फिर ये मेरा दुर्भागी है महराज सारे ठो सबूत सभ्या के साथ ही दफन हो चुके हैं लेकिन दफन होने से पहले सभ्या के खून ने तुमारे खिलाफ सबूतों की एक फैरस्त तर्च कर दी वो सबूत नहीं महराज वो गल्ट फैमी है या फिर जाल साजी है महराज इसकी वज़े से मुझ पर या न्याय हुआ है बंडि जगनात महराणी कलावती के फैसले और आदेश पर कोई भी तौमत लगाना शिव्दत को मन्सूर नहीं लेकिन तुमारे लिए जो जगा है जो इसके मते नजर शिव्दत तुम्हे दो तिन का वक्त देता है ताकि तुम अपने बचाओ के हाग में जो सबूत पेश करना चाहू कर सकते हो और इस काम के लिए तुम किसी की मदद में ले सकते हो महराज मैं आपका शुक्र गुजार हूँ कि आपने मुझे बेगुना साबित होने का अफसर दिया अगर इस अफसर का फाइदा नहीं उठाए पन लिए जगनाथ तो तुम्हें शुक्तत के वालादी फैसले का सामना भी करना पड़ेगा और वह मौत अगराज नहीं उस ताखे के लिए माफी चाहता हूं महराज अटी जी की जिन्दघी हम सब लिए बहुत कीमती है महराज अँगर अजव जिकव जिंदघी की भीक मांगता हूं आपसे आए शन्तिन्दघी की भीक दे देर दिजा हमें महराज नोइ किजय महराज खावोश खावोश हो जाओ तुम दो अपनी भावनाओं को कावोगे रखो माहराज के उसूरों को भावनाओं की बंदी से मर्दूर मत करो शिफतत चाहे या ना चाहे लेकिन चुनारगर का माहराज होने के ना थे शिफतत को ये तायत पतन में भाना ही पड़ेगा चंद्रकांता की कहानी ये माना है पुरानी नोगड़ विजेगड में धी तक फुरा नोगड़ कथा जो राजकुमार चंद्रकांता से करता था प्यार चंद्रकांता से करता था प्यार शनीप पतिगाग के लिए हैं अब अब बनी जी आपने मुझे याद किया है हाँ बन्दी गिर में तो यहां मुझे कोई समचार मिलता ही नहीं है बद्रेनात इसी को गिफतार करने गए थे उनका कोई समचार जी नहीं अब ये तक तो कोई समचार नहीं है अजना मेरी गिफतारी के बाद विरोधियों के वोस्के बहुत मुलंद हो गए हैं बद्रेनात यहां पर है नहीं और मैं निश्क्रिय हूं ऐसे में द्वाई जिम्म पपजिया सपया के साथ लुप गया लेकिन गंधर विवाावाली बात की असके शाम्रेट की जरूरी है पंडित जी आप पर लगाए हुए जितने वी जूटे आरोप है उन सब की जानकारी मुझे है इसी लिए जूटे आरोपो कि श्नेखला का तूटना बेहस्थ दमने है एक करी तूटेगी तो इस जावों के जंजीर अपने आप भी कर जाए पंडित जूट और फरेप की जंज ले सकता है और वह है मेरा भाई शमी लेकिन उसका पता ही नहीं मालूम करता हूं पंडित जी पंड़ना भाई होने के नाते ऐसे कठे समय में उसे मेरा साथ देना चाहिए था और वो मुझसे बिलने तक नहीं आया शनी शनी यह लो आगया पत्र इसमें महराज के मोहर लगे वी है इतनी दौलत के साथ अब तुम चुनारगर के सेमा असानी से पार कर सकते हो अब तुम्हें कोई नहीं होगेगा यह यह सब तारा की करामात है यह आगया पत्र तारा ने तुम्हारे लिए खास दौर पर तयार किया है शनी तुम्हें अलवगा कहते हुए अच्छा तो नहीं लग रहा है मगर क्या करें तुम्हारे जाना बहुत जरूवी है हाँ बगर जाने से पहले तुम्हें एक खुश का विसनाना चाहती हूँ सब्या की कटल के इलजाम में तुम्हारे भाई पंडित जगनाद को गिरफतार कर लिया गया है जगनाथ को अंजाम यही होना था मैं उसे तमाम तर्सकार का बतला जुका दिया जगनाथ तुमसे मैंने बतला जुका लिया कि पंडीजी शेनि अपने कक्ष में नहीं है या उसका कक्ष बिल्कुल खाली पड़ा है लेकिन उसके कक्ष से ये छोटा सा संदूक पराप्थ हुआ है इस संदूक, क्या हो सकता है इसमें, पन्नालाल इसमें, इसमें कुछ ऐसी वस्तु हैं, जो मेरी दिश्टी में बहुत महत्पूर्ण है, तुम फारान उस पुजारी के पाद जाओ, जो आओ क्याओ, जो षाओं का थ, जो अन्हाँ, गलों का हा,arsh, को क्या, क्यों, गोच्य के माला, कि माला तो सपिर घुए है, 30 shuttle? शनी, के कक्ष में सपिर कि माला, शनी. जपगे नोचा जपगेए. मैं भाल, मुझे वो एगे, मुझे लिए. खास मोरे से दूर, सुखे हुए फूलों की माला, सप्या के मुटी. हर गन्ना, और हर वस्तु चीख चीख कर मेरे हाल प्रस्ट का उतार दे रही है. ये कह रहे हैं कि शनी ने सप्या के साथ दूका किया है. कि मुटी अिरू प्रुब अधारी झाल… ये कर में दोका कर माणा दे कर दिए् downward-प्रसाइर. ये कि वस्तु चांईते के साथ-प्रस्ट की चीख वाऊिक ये कि Statesma Hog Georgia Fig research साथ-जेूरी ये मुटी is fresh ownership me benओने के साथ-णना.. की पंट्रेशार ए्लयुज की अरा एिवेशार एुर्ण वियाओारा हुदार ए पयाँए एुछ के वहांगते थे एक जारर एए एक जुदारा हुदारे हुदारण तुप, रिए्टू, पुप, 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 पुप... तुम्हे महां बता! हम यहां माओम! तुम्हे मेरी कुप! अबले चब्ले एकार जएर झालीशा निए! मैं सभ्या की कटल का जोरुब का मुखते दिया शनी को मेने चुवाद दराने का मुखते दिया ये मेरी पहली पहली गल्दे थे शनी मेरे भाई इतने पर सुवाद अधर तुझे पने भाई की आदा ही गई उस पराने तक्रार उस गरत खर्मी और अंजिश को बुलाकर मेरे किकले से लग जा आशनी मैंने उस भाउने को खला समझा मैं इस समझा कि शनी न मुझे माफ कर दिया आशनी न मुझे माफ कर दिया लेकिन शनी जारगर भाई की को मलपावनाओ की पूर्ती के लिए नहीं शनी पतिगात के लिए आया था के मलपतिगात आशनी पत्रागर अशनी पूर्ती है वावनाओ लेकिन अच्छ मुझे नहीं के मलपतिगात कर के मलपतों तो जट्रागर कानव शर्या डर्या kesकाष्ट अमस्तव शर्या कि यूज़ान जदुजाध सब्सक्राप्रावनकिकी शर्या प्रगर विश्वास विकेंदित था ये मेरी गल्ती थी दूसरी गल्ती सब्या की मौत के साथ साथ तारा और बेशक दिशारी हो गई है सब्या की मौत के साथ तारा की शर्यंतों के सारी रास्ता फ्रोग गए ये सिरारगर का दुर भागिये है और ये मेरी गल्ती कुसुर्वार मैं हूँ जनी के सारे उगर्मों का प्राइश्चे पुचे करना होगा प्राइश्चे पुचे पुचे अभी और इसी वाक्त उन से पिलना है जो होगी प्राइश्चे पुचे करना को हाजर होने की इचाज़त है जो आप गया प्राइश्चे करना है आपकी इजासद हो तुम्हे अपना बयान देने के लिए तयार हो शिर्दत को इस बात परता चुप नहीं कि तुम्हें दे गई दो दिन की मारत से पहले तुम अपनी बेगुना ही का प्याम देना है अब शिर्दत को तुम्हारी मौत का ये फालादी फैसला नहीं लेना पड़ेगा पजित क्योंकि तुम्हारी ये सिंदगी चुनारगर के लिए बहुत किम्ती है किम्ती नहीं निसंते ज़रूरी भी सबूत पेश करो सबूत आपके साब भी खड़ा है महाराज मैं सब्या की कतल का जर्म कबोल करता हूं महाराज तुम्हार तुम्हें से दख की विश्वास को खंदिप करने का जर्म किया है बंदिचकनाथ महाराज मैं कुसुरवार हूं क्यों तुम्हें सब्सक्राइब का इसस नहीं कि तुम्हें विश्वास को कबोल करके अपने ही मौत को तावत दे दी जी महाराज पंदिचकनाथ खुद को कुसुरवार मंगर तुम इनसाफ के समीर पर दस तक दे रहे हो शुद्ध के सामने प्रेजन का इद्बाल करने का अंच्छन समझते हो चलते हो जी महाराज शुद्ध के सामने इस एक पल्या प्याम के बात किसी कवा की जरूरत नहीं होगी अटब क्या तुम मलूमे बने जगनाथ कि कानून के सख्ट कद्वों को शुद्ध भी थाम नहीं पएगा महाराज आपके इस कानून का सख्ट से सख्ट वार भी मुझे मन्जूर है क्योंकि मैं कुसर वार हो तुम चूद बुर रहे हो चूद बुर रहे हो तुम महाराज तुमने शुद्ध के विश्वास को खंड़त की आई तुमने शुद्ध के यगीन पर चोड़ती है तुम्हें शिर्दत के एक बार की तरूंगी है, पंडित। शिर्दत ये जनना चाहता है, पंडित। कि आखिर वो तुम्हारी कॉन से मजबूरी है। जो शिर्दत की जजबातों की बेगदू करके, तुम्हें जिद की हदों तक ठकिल रही है। क्यों, पंडित। आखिर क्यों? इसके पावचुद, पंडित। शिर्दत ये मनने सिर्कर करता है। कि तुमने सब्ध्यका कदिल किया है। अचलाइए। खमुशी से परीवे गुस्ताखी। अगर इसी घस्ताखी करनेगा को यतना पंडित। तुमने से अचलाइए। चली जाओ, पंडित। चली जाओ! गलव, पंडित। शिर्दत अचलाइए। तो कल तरबार में तुम्हारा पाउक नहीं बल्कि तुम्हारे जूत को सुने पर चड़ा दिया जाएका तुम जा सकते हो जा कर दो सकते हैं